कि जो नेताओं की सूची तैयार की गई है आठ साल, सितंबर 2014 से माई 2022 तक कितना सितंबर 2014 से माई 2022 तक बयारों को खंगाला गया आईटी विशग्यों की मदद ली गई और इसमें निकाला ये गया कि पिछले आठ साल में नेताओं ने सितंबर 2014 से 3 माई 2022 तक 5200 बयान गैर जरूरी पाए गए इन विश्चक्यों के मताबिक जो ITCEL ने खंगाला है जो आपके नेताओं की लिस्ट है कितने 5200 बयान गैर जरूरी पाए गए 2700 बयान शब्दों में जो सम्वेदनाय थी वो थी नहीं 38 नेताओं के बयानों को धार्मिक मानताओं के हिसाब से आहत करने वाली कैटिगरी में रखा गया और करीब 5200 बयान जो गैर जरूरी पाए गया उसमें से 2700 बयानों के शब्दों को सम्वेदन शील पाया गया 28 बयानों के लेकर जो धार्मिक मानताओं के हिसाब से जो कैटिगरी में रखा गया उस कैटिगरी में जिनके नाम है गिरिराद सिंग सरकार में मंत्री साक्षी महराज सांसद विने कटियार पहेश शर्मा संगीत सूंग विक्रम सैनी तथागत राय गवर्णर रह चुके हैं अनंत कुमार हैकडे 2017 में केंद्रे मंत्री बनाये गए थे ऐसे 38 नेताओं के नाम हैं जिन्होंने हेट स्पिछ दी यह आईटी से पता चला है खंगाला गया बीजेपी के नेताओं से अब आपकी पतिक्रिया प्रमुक साब मैं तिलगी सबसे पहला आपके माध्यम से अपनी पार्टी की आईटी सहल को धन्यवाद देना चाहता हूं और अपनी पार्टी को नमन करता हूं कि उसने बड़ा दिल दिखाया है एक चीज़ और कह रहा हूं साथ-साथ यह जो उस्तर प्रदेश में कानपूर हुआ ना य कि पहली पार्टियों का रिकॉर्ड है मैंने तो मैंने तो जिक्री नहीं किया उनका कि गोली मारो वालों का है ना गोली मारो वालों का मैंने जिक्री नहीं किया यह हमारा हिमत का काम है ना तिलग जी हमने कोई बड़ा काम होने से पहले ही अपने लोगों की लिश्वी बना आप सच नाराजी होगी आप से दोड़ो ब्रहमन आपकी डिवेट में बैठे हैं और आप ब्रहमनों के पीछे लगे हुए हो इसमें भी मतलब यह सच है यह जूट आपको टैक करना चाहिए आप ते कानपूर का जिक्र किया कानपूर की तस्वीर में आपके सामने रखता हू साक्षी महराज के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने अपनी फेस्बुक पोस्ट वॉल पर जो लिखा वो मैं आपके सामने रख रहा हूं साक्षी महराज ने कहा कि हिंदूो एक हो जाओ कोई आपकी लड़ाई लड़ने वाला नहीं आएगा आपको खुन की रक्षा करन परमुग साहब कह रहे हैं यह साक्षी महराज का मैंने कहा कि चएक कर लो ना यह सचा या जूट है इस तरह से वाइरल हो रहा जूट है जूट है इसा नहीं लिखा तो इसकी भी खंडा नोना जी और जिसने वारल किया इसके खिलाफ एप आयार दरज होनी चाहिए इसमें आदेश गुपता जी ने जो ट्वीट किया वो ट्वीट आपके सामने है और ये ट्वीट उस वक्त का है जब दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरीवाल के आवास पर तोड़फोर करने वाले भाजपाई कारे करताओं को जमानत मिली थी जमानत मिलने के बाद बीजेपी के कारियाले में उन्हें सम्मानित किया गया था और आदेश कुपता ने अपने ट्वीटर हेंडल पर ट्वीट करते हुए लिखा था और जो CM केजरिवाल पर जो निशाना साथा था उन्होंने क्या लिखा था मैं आपके सामने ये हिंदू विरोधी केजरिवाल के खिलाफ प्रदर्शन करते वक्त जेल गए बीजेपी युवा मोर्चा के आट कारे करताओं को 14 दिन के बाद कोट द्वारा जमानत मिली आज प्रदेश कारियाले में अपने इन युवा क्रांटी कारियों का स्वागत किया हमारा प्रतेक कार्यकरता हिंदू विरोधी ताक्तों के खिलाफ सदेव लड़ता रहेगा दवेंद प्रमुक साब ये स्वागत तो खुद आपके ही दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष कर रहे थे आप कहरें कि इस तरह की हेट स्पीच वगारा देना हमारा हक नहीं है प्रमुक साब प्लीज स्क्रीन जेकर आप गोधी गोधी चिलना रहे गोधी मीडिया आप भी तो विपक्ष की गोधी में बैटे हैं आप गोधी गोधी करकर जो है बीजेपी को गेड़ने के सिवा और को इस तिलग जीव काम थोड़ी बचरा आपके पास लेकिन लोग तंत रहें आप कादीकार हैं अगर बीजेपी की इतनी ताकत होती तो फिर आप ही कहां चलते हैं अपनी बात रखने के लिए आप आजाद हैं तो बताईए फिर गोधी और मोधी कहां रहे गए अच्छा तो मैं विपक्ष की गोध में जाकर बैढ़ गया क्योंकि मैं सत्ता से सवाल पूछते हूं इसलिए नए ने मैं सकता है सवाल पूछते हो सिर्फ इतना था कि हम गोध से और गांधी को एक साथ लेकर कैसे चल सकते हैं मैं आपको बता देता हूं यह सवाल मैंने इसलिए किया क्योंकि यह जो तताकतित पत्रकार उनकी भी लिस्ट तयार करो ना जो रोज हिंदू मुसल्मान करवाते हैं मजाक बात नहीं है यह सूचना मंत्राले ने बकाइदा एडवाइजिर जारी की उसके बावजूद इस तरह के कारिकरम्स करवाए जा रहे हैं रोज हिंदू मुसल्मान की डिबेट उती हैं मैं इसलिए कहराओ कि क्या ऐसे तताकतित पत्रकारों की लिस्ट भी तैयार होगी जैसे आपने नेताओं की लिस्ट तैयार की जो रोज हिंदू मुसल्मान करते हैं सूचना प्रसानट मंत्रा ले एडवाइजरी जारी करता उसके बावचूद इस तरह की डिबेट्स होती हैं ये मेरा काम है सर आपके पूरवजने जाला ने बावा ने किसने लड़ी है या आपकी पार्टी के किसने लड़ी है इसको आजादी कॉंग्रेस ने दिलाई है अरे कि यही कहाता ना प्रमुक् साथ आपने हाँ जी अब भी कह रहा हूं यह वाट्सफ यंवस्टी में जो आपने पढ़ा कि नहरू ने देश की आजादी की लड़ाई नहीं लड़ी यह वाट्स अड़ा आपने यह वाट्स अव्यूस्टी उन्मारी निवाजरी चिसने थी 2700 हेट स्पीच दे चुके हैं और इन हेट स्पीच से देश का ब्लेड प्रेशर बढ़ा है कितने 38 नेता आपके जो लिस्ट तयार की है बीजे पी ने जो अंदर की खबर आ रही है उन अड़ाओं ने 8 सालों में 2700 हेट स्पीच दी है बहुत देर करती हुजूर आते आते